दोस्तों, आज के जो वीडियो होने वाला है वो होने वाला है कि आपकी स्कूटी के लिए बेस्ट engine oil कौन सा रहेगा और साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि किस प्रकार से हम engine oil को जो है चेंज कर सकते हैं और जो अपनी ऑयल स्ट्रेनर स्क्रीन है जो कि ऑयल को फ़िल्टर करके कैम्स तक पहुंचाती है तो उसको हम क्लीन कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम चंदन है और आप देख रहे हैं CB Garage.
आज हम जिस engine oil का यूज करने वाले हैं वो है motul का ten W thirty viscosity grade का engine oil. ये engine oil स्पेशली डिज़ाइन किया गया है स्कूटर्स के लिए और ये स्कूटर्स को काफ़ी अच्छा performance देता है। और बात करें अगर इसकी प्राइस की तो अराउंड टू एटी फाइव रुपीज़ का हमें कॉस्ट करता है, जो कि एक एट हंड्रेड एम एल का पैक है। इसमें से सेवन एटी एम एल हम अपने इंजन में पोर करते हैं और ट्वेंटी एम एल को as a lubricating agent use करते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि हमें कौन-कौन से टूल की ज़रूरत पड़ने वाली है। तो सबसे पहले हमें इस प्रकार के रैचेट हैंडल की ज़रूरत पड़ने वाली है। इसके बाद हमें एक एक्सटेंशन बार की ज़रूरत पड़ने वाली है। इसके बाद हमें ज़रूरत पड़ने वाली है एक 17 मिलीमीटर के सॉकेट की ड्रेन बोल्ट को खोलने के लिए। यदि आपके पास ये तीनों चीज़ें नहीं हैं तो आप इस प्रकार के रिंग स्पैनर का यूज भी कर सकते हैं। तो अभी हम अपनी स्कूटी के पास आ गए हैं। तो यहाँ हमारे सामने ड्रेन बोल्ट है, तो हमने एक ड्रेन मग लिया है। तो जितना भी ऑयल ड्रेन आउट होगा तो सारा इसमें कलेक्ट हो जाएगा। तो इसे हम लेटर ऑन जो है लुब्रिकेटिंग एजेंट के तौर पे यूज़ कर पाएंगे। तो सबसे पहले हमें इस ड्रेन बोल्ट को खोलना है। तो इसके लिए हम 17 मिलीमीटर का जो है सॉकेट यूज़ करेंगे, तो उसकी मदद से हम इसे ईज़िली खोल पाएंगे। तो ड्रेन बोल्ट को खोलने के लिए आपको एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसे खोलना है। ध्यान रखना है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, नहीं तो आप इस बोल्ट के थ्रेड भी ख़राब कर सकते हैं यदि इस पर ज़्यादा टॉर्क लगा देंगे। तो यहाँ पर ये बोल्ट जो है खुल चुका है। तो यहाँ पर से अभी ऑयल जो ड्रेन होना है शुरू हो जाएगा। तो ये ऑयल ड्रेन होना शुरू हो चुका है। तो आप देख सकते हैं ऑयल कितना ज़्यादा जो है ब्लैक हो चुका है, क्योंकि इसे काफ़ी टाइम से चेंज नहीं किया था, तो इस कारण से जो है काफ़ी ज़्यादा ब्लैक हो चुका है। तो यहाँ पर सेवन हंड्रेड फिफ्टी एम एल के आसपास इसमें जो है ड्रेन होता है और अराउंड फिफ्टी एम एल के आसपास जो है इंजन के अंदर रह जाता है। तो यहाँ पर हमने ड्रेन बोल्ट जो है वापस ले लिया है, तो इसे हमें वापस से टाइट करना है। इसके साथ एक वॉशर भी होता है जो कि ऑयल को सील करता है, तो उसे आपको ध्यान रखना है कि वो वॉशर जो है इसमें लगा होना चाहिए, नहीं तो ऑयल लीकेज की प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसको टाइट करते वक्त भी आपको ध्यान रखना है कि इसको ज़्यादा टॉर्क पर टाइट नहीं करना है, क्योंकि जिसमें टाइट होता है उसके थ्रेड जो हैं एल्यूमिनियम के होते हैं और एल्यूमिनियम और ज़्यादा टॉर्क की कभी भी आपस में जो है नहीं बनती है। और यदि इसमें आपको ज़्यादा टॉर्क लगा देंगे तो जाहिर सी बात है कि इसके थ्रेड जो है ख़राब हो जाएंगे, फिर इसको आपको लेथ वाले के पास लेके जाना पड़ेगा। तो इसे टाइट कर लेते हैं वही सेवनटीन मिलीमीटर के सॉकेट से।
तो यहाँ पर ये अच्छी प्रकार से टाइट हो चुका है। अब जो है हम ऑयल स्ट्रेनर स्क्रीन को क्लीन करेंगे। तो अभी हम अपनी नेक्स्ट साइड आ चुके हैं। यहाँ ऑयल स्ट्रेनर स्क्रीन का ये बोल्ट लगा है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इसको रिमूव करने के लिए भी 17 मिलीमीटर का सॉकेट जो है आपको यूज़ करना है। तो ये भी ज़्यादा टॉर्क पे टाइट नहीं होता है और बहुत ही ईजिली जो है खुल जाता है। तो यहाँ पर ये ऑयल स्ट्रेनर स्क्रीन का जो बोल्ट है वो खुल चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इसमें देख सकते हैं कि बहुत ज़्यादा मेटल के पार्टिकल हैं जो कि इंजन के वेयर एंड टेयर की वजह से आते हैं। तो और इसमें एक स्प्रिंग लगा रहता है, कंप्रेशन स्प्रिंग होता है, जो कि ऑयल फ़िल्टर को जो है इस अपनी जगह पे मेंटेन करके रखता है। तो इस प्रकार की एक कंप्रेशन स्प्रिंग होती है। तो इसके बाद आता है हमारा मेन कंपोनेंट जो कि है हमारा ऑयल स्ट्रेनर स्क्रीन। तो इसमें भी देख सकते हैं आप कितनी ज़्यादा गंदगी जो है लगी है, क्योंकि ये ऑयल को फ़िल्टर करता है और जितनी भी ऑयल में गंदगी होती है उसको ये होल्ड कर लेता है। तो मैंने सिंपली यहाँ पर जो ऑयल स्ट्रेनर स्क्रीन है उसको क्लीन कर लिया है और ये बोल्ट भी जो है क्लीन कर लिया है। तो इनको वापस से जो है इंस्टॉल कर लेते हैं और ये स्प्रिंग भी क्लीन कर ली है। तो सबसे पहले हम ये ऑयल स्ट्रेनर स्क्रीन को लगाएंगे, तो इसकी पोजीशन इस प्रकार से होगी। तो इस ऑयल स्ट्रेनर को लगा लेते हैं यहाँ पर। तो ऑयल स्ट्रेनर लगने के बाद जो है हम अपनी स्प्रिंग लगा लेंगे और स्प्रिंग में जो बड़ा वाला साइज़ होता है वो अंदर की तरफ होता है, तो इसको भी हम लगा लेंगे। और इसके बाद जो है बोल्ट को वापस से टाइट कर देंगे। और बोल्ट को भी आपको ज़्यादा टाइट नहीं करना है, इस प्रकार से टाइट करना है कि ना वो ज़्यादा लूज़ रहे और ना ज़्यादा टाइट हो, क्योंकि अगर ज़्यादा टाइट होगा तो जाहिर सी बात है आप उसके थ्रेड को डैमेज कर सकते हैं। तो इसको वापस से टाइट कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने बोल्ट जो है प्रॉपरली टाइट कर लिया है। अब हम engine oil रिफिलिंग की तरफ चलते हैं। तो engine oil रिफ़िल करने के लिए हम इस टाइप के फ़नल का यूज़ करेंगे। इससे होगा ये कि पूरा engine oil जो है क्रैंककेस के अंदर एंटर कर जाएगा, कुछ भी engine oil जो है वेस्ट नहीं हो पाएगा। तो आइए इस फ़नल की मदद से हम engine oil को रिफ़िल कर लेते हैं। और रिफ़िल करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि आप engine oil को आराम आराम से पोर करें, नहीं तो होगा क्या कि ये engine oil जो है फ़नल के बाहर आ जाएगा। और आपको 780 के आसपास जो है engine oil जो है रिफ़िल करना है, 780 एम एल के आसपास, क्योंकि कुछ engine oil जो है इंजन के अंदर पहले से रहता है जब हम engine oil को ड्रेन करते हैं, क्योंकि engine oil जो है कम्प्लीटली ड्रेन नहीं हो पाता है। तो यहाँ पर जो engine oil है वो कम्प्लीटली रिफ़िल हो चुका है। इसके बाद जो हमने डिपस्टिक खोली थी अपनी, उसको जो है वापस से टाइट कर लेंगे। तो ये रहा हमारा डिपस्टिक। तो फाइनली हम इसे टाइट कर लेते हैं और इसी के साथ हमारा engine oil का चेंजिंग का प्रोसेस जो है कंप्लीट हो चुका है। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। यदि ये वीडियो पसंद आई तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।